I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do?
Welcome to Simply Laxmi's Life.
Hello दोस्तों, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि मेरे सारे फ्रेंड बहुत अच्छे हैं। और अभी ना आ, मैं डिनर का प्रिपरेशन कर रही हूँ। आज मैं बना रही हूँ बटर पनीर। साथ में मैंने कैप्सिकम और ऑनियन भी डाल दिया है ताकि ये और भी ज़्यादा हेल्दी बन जाए। और बटर पनीर की रेसिपी मैंने पहले भी आप लोगों के साथ शेयर किया था। ये एक्चुअली बच्चों को ना बहुत अच्छा लगता है। कृति का तो बहुत ही फेवरेट है, तो इसीलिए ना थोड़ा ज़्यादा करके बनाना होता है ताकि नेक्स्ट डे वो स्कूल की टिफ़िन पे भी लेके जा सके। और इसमें काजू क्रीम का जो एक फ्लेवर होता है ना, ये बच्चों को बहुत ज़्यादा मतलब पसंद आता है। तो जैसे कि मैंने पहले ही सारे ऑनियन, लहसुन, अदरक और काजू दिया है, टमाटर डाल दिया है और मैंने ग्रीन चिली भी चार डाले हैं। इसके बाद उसको ना पीस के रेडी करके रखूँगी ठंडा करके। और यहाँ पे मैंने बहुत सारा बटर यूज़ किया है क्योंकि बटर का फ्लेवर इसमें आना चाहिए। तो बटर गर्म होने के बाद मैंने गरम मसाला, बे लीव्स और थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा हल्दी उसी में डाल दिया ताकि मसाले अच्छे से ऑयल में फ्राई हो जाए, भून जाए। और उसके बाद मैंने पीसा हुआ जो मसाला है उसको डाल दिया है। और ये थोड़ा टाइम टेकिंग होता है, धीरे धीरे ना ये मसाला और भी ज़्यादा पकता है तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अभी मैंने कसूरी मेथी ऐड कर दिया है और मैं ना यहाँ पे मिल्क ऐड करती हूँ। मिल्क से ना इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और मैंने फ्रेश क्रीम भी यहाँ पे ऐड किया है तो ये और भी ज़्यादा मतलब टेस्टी बनता है। जो एक मीठापन है ना वो मिल्क से ही आ जाता है। सो uh, बाकी जो भी है वो मैंने ऐड कर दिया है, पनीर, कैप्सिकम, ऑनियन। और ये ना मैं डेफिनेटली बोल सकती हूँ, अगर आप बच्चों को बना के देते हो तो हंड्रेड परसेंट बच्चों को पसंद आएगा ही आएगा। सो, कभी बना के ट्राई कीजिएगा और हाँ मुझे बताना ज़रूर।
ओके दोस्तों, तो डिनर तो मैंने बना लिया है और अभी मैं जाऊंगी इवनिंग वॉक पे। और हम लोग ना पहले मॉर्निंग वॉक पे जाते थे, बट थोड़ा बहुत रूटीन का चेंज हुआ है, तो अभी हम लोग इवनिंग वॉक पे जाते हैं। और इस टाइम वॉक पे जाना ना बहुत अच्छा लगता है। और हाँ, एक चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। मुझे ना ये मिला है Dermavive का Hydra Cleanser. ये काफ़ी अच्छा है मतलब, और ये ओट मिल से बना हुआ है। और ये अगर आप मेकअप से पहले यूज़ करते हो ना तो आपका मेकअप जो है बहुत ही स्मूथ होता है। और ये ना ब्रेकआउट को बहुत अच्छी तरह से प्रिवेंट करता है। आपका जो मेकअप का एक फाइनल लुक है ना बहुत अच्छी तरह से निखर के आता है। और ये ऑल स्किन टाइप के लिए है। इसके साथ ना मैं और एक चीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ जो कि मैं अभी यूज़ कर रही हूँ।
ये है, ये न्यूट्री ड्रीम का एक मॉइस्चराइजिंग लोशन है।
Neutriderm moisturising lotion vitamin E से बना हुआ है और विटामिन ई हमारे स्किन के लिए कितना लाभदायक है ये तो हम सबको पता है।
सबसे अच्छी बात कि ये हर स्किन के लिए सूटेबल है। एक्चुअली मेरा जो स्किन है ना बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। आ, कुछ भी अगर मैं मतलब लगा लूँ तो बहुत दाने दाने निकल जाते हैं, आपने तो देखा ही है। तो इसीलिए मैं बहुत सोच समझ के यूज़ करती हूँ और ये यूज़ करने के बाद मुझे काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी अच्छा फील हुआ। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूं। और ये मेकअप के पहले अगर आप यूज़ करते हो ना तो बहुत अच्छा फिनिशिंग आता है आपके मेकअप का। ऐसे भी आप मतलब किसी भी टाइम पे इसको यूज़ करते कर सकते हो। ये नॉन ग्रीसी है, मतलब एकदम भी आपको चिपचिपा सा फील नहीं होगा लगाने के बाद, बहुत अच्छा सा एक स्मूथ फील आता है। और साथ ही साथ यहाँ पे सारे इंग्रेडिएंट्स इसका दिया हुआ है, क्या क्या यूज़ हुआ है। ओके, सो इसके साथ और एक चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूं, एक मॉइस्चराइजिंग लोशन है जो मैं यूज़ कर रही हूँ। ये एक्चुअली जब आप जैसे हम लोग आईब्रोज करते हैं या वैक्स करते हैं हाथ में, तो हाथ बहुत ज़्यादा मतलब स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है, तो उस टाइम पे अगर आप इसको यूज़ करते हो ना तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। और ये ना पूरे साल भर आप यूज़ कर सकते हो, आ, मतलब कोई भी सीजन हो, कोई भी वेदर हो, आप ये मॉइस्चराइजर यूज़ कर सकते हो।
ओके दोस्तों, तो ये था मेरा कुछ स्किन केयर रूटीन जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। और इनमें से कोई भी प्रोडक्ट अगर आप लोगों को चाहिए तो मैं इसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां से चेक कर सकते हो।
ओके, तो चलिए अभी मैं जाऊंगी नीचे और इवनिंग वॉक के बाद मिलते हैं, है ना। चलिए।
और कभी-कभी ना चाय पीने में इतना ही लेट हो जाता है हम लोगों का। सो नीचे से आने के बाद आ, मैंने दिया किया है और दिया करने के बाद अतनु का जो कॉल है वो चलते रहते हैं, तो अतनु ने बोला थोड़ा सा चाय बनाओ। आ, तो इवनिंग का जो चाय है वो अभी हम लोग पी रहे हैं। आजकल ज़्यादातर टाइम ऐसा ही हो रहा है, थोड़ा लेट हो रहा है, तो थोड़ा सा चाय मतलब बैठ के बातें करके पीना बहुत अच्छा भी लगता है। तो अतनु ने बोला ठीक है, मेरा काम जो है थोड़ा सा मैं ब्रेक ले लूँगी, तो फाइव मिनट्स के लिए हम लोग बैठ के चाय पी लेंगे। तो अतनु के लिए मैं भी वेट करती हूँ, तो साथ में ही चाय पीते हैं। वैसे तो मैं पहले चाय नहीं पीती थी, बट अभी पीती हूँ अतनु के साथ। और यहाँ पे आ, सिम्बा के लिए मैं खाना दे रही हूँ। जब सिम्बा को भूख लगता है ना तो वो मेरे पीछे पीछे ही घूमता रहता है, तभी मुझे पता चलता है कि उसको भूख लगा है। वैसे तो हम लोग उसको अभी ड्राई वाला खाना दे रहे हैं, साथ में पानी जो है हर टाइम उसके पास मतलब ऐसे ही छोड़ के रखते हैं, जब उसका मन करता है तो वो पी लेता है। और धीरे धीरे ना खाने का जो हैबिट्स है वो सब धीरे धीरे उसका चेंज हो रहा है।
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you Do. My life was great till you added colors.
वैसे तो हमारा डिनर टाइम इतना अर्ली नहीं है, लेकिन आजकल हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी जल्दी से अपना डिनर कंप्लीट कर लूँ, क्योंकि कृति का जो है एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है और इसी की वजह से ना कृति को जल्दी सुलाना होता है, तो अभी हम लोग थोड़ा अर्ली डिनर कर रहे हैं। और वैसे तो ये हैबिट होना बहुत अच्छा है, लेकिन हो नहीं पाता है, हर टाइम हमारा ना लेट हो ही जाता है। और साथ ही साथ सिम्बा ना, जब भी मैं यूटिलिटी में जाती हूँ, उसको यूटिलिटी में जाना बहुत पसंद है, क्योंकि वहाँ पे ना बर्तन वगैरह पानी वगैरह रहता है ना, तो वो सबसे उसको खेलना रहता है और बहुत मतलब यूटिलिटी में जाके उसको बहुत मज़ा आता है। तो इसीलिए ना डोर हमेशा मुझे बंद करके रखना पड़ता है ताकि वो उधर ना जाए, क्योंकि कुछ कुछ चीज़ें होता है जो खाने से ना उसको प्रॉब्लम हो जाती है। जैसे थोड़ा सा कढ़ाई में ऑयल रहा या कुछ, तो वो अगर खा लेगा ना तो वो नेक्स्ट डे उल्टी कर देगा। तो इसी वजह से ना थोड़ा सा ध्यान भी रखना पड़ता है खाने पीने का उसका। सो यहाँ पे किचन का काम मेरा कंप्लीट हो गया है और एवरीडे रात को kitchen Cleaning ये एक रेगुलर रूटीन रहता है मेरा।
Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You said.
सो, यहाँ पे ना कृति मेडिसिन ले रही है होम्योपैथी का, उसके हाथ में थोड़ा दाना दाना सा रैशेज आया है, तो इसी की वजह से वो मेडिसिन ले रही है। और मेडिसिन होम्योपैथी का है ना, तो कृति को खाना भी बहुत पसंद है, तो हर टाइम वो याद कर कर के अपना मेडिसिन ले लेती है। वैसे तो दूसरा वाला मेडिसिन हो तो बिल्कुल वो मतलब याद भी नहीं करती है, खाना भी नहीं चाहती है, लेकिन ये वाला उसको बहुत अच्छा लगा। तो होम्योपैथी मेडिसिन ना सबको ही बहुत अच्छा लगता है, थोड़ा सा मीठा मीठा सा रहता है इसी की वजह से। और यहाँ पे ना तीन टाइम उसको लेना रहता है, तो अभी वो रेगुलर बेसिस में याद करके ना ये सब ले रहा है।
कहाँ घुस के बैठा हुआ है सिम्बा?
Simba. उसके साथ ऐसे करना होता है।
और कृति को अगर ना बोलो ना तो वो पूरी रात सिम्बा के साथ ही स्पेंड कर देगी। तो मैं उसको ऐसे ही बोल बोल के सुला रही हूँ कि सो जाओ सो जाओ और लेट मत करो, वैसे भी बहुत लेट हो गया है। और खाना तो हमने जल्दी खा लिया था, लेकिन सोते सोते ना इलेवन इलेवन थर्टी ऐसा हो ही जाता है आजकल।
और देखो ये यहाँ पे क्या कर रहे हैं, तुम क्या कर रहे हो बदमाश? हाँ
बदमाश सिम्बा।
চল এই তুসু হলো বুকস পড়া?
नहीं।
চলো তাড়াতাড়ি করে শুয়ে পড়ো। সিম্বা আয় আয় চলে চলো চলো, গুড নাইট হয়ে গেছে, তুমিও শুয়ে পড়বে, এসো এসো, come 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 Simba come.
ये अभी हम लोगों को सुलाए बिना नहीं सोएगा।
ओके दोस्तों, तो चलिए आज का ये व्लॉग हम लोग एंड करते हैं। आज का ये व्लॉग आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। तो मेरा evening to night routine मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है और ये वाला वीक ना बहुत ज़्यादा मतलब छुट्टी था, तो इसीलिए हम लोग बहुत ज़्यादा साथ में टाइम स्पेंड कर पाए। नेक्स्ट वीक से कृति का एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा।
हाँ, डिनर तो मैंने बना लिया है। देखो सिम्बा मेरे पास घूम रहा है। ओए ओए, ये देखो लॉन्ग ड्रेस पहनी ना बस। हम्म।